तीसरे कारकाल में प्रदानमंत्री सेख हसेना जी हमारी पहली स्ट्रेट गेस्ट है बंगलादेश हमारी नेबर्वूड फर्स्ट पॉलिशी एक्ट इस्ट पॉलिशी वीजन सागर और इंडो प्रसिफिक वीजन के संगम पर स्थीफ है पिछले एक ही वर्ष में हमने साथ मिलकर लोग कल्यान के अनेक महत्वपों प्रोजेक्स को पूरा किया है अखावडा अगरतला के बीच भारत मंगलादेश का छठा क्रॉस बॉर्डर रेल लिंक शुरू हो गया है खुलना मंगला पॉर्ड द्वारा भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए कार्गो सुविदा शुरू की गई है मौंगला पॉर्ड को पहली बार रेल से जोड़ा गया है तेरा सो बीस मेगावर्ट मेट्री थर्मल पावर प्रांट के दोनों विनिट्स ने बिजली उत्पादन शुरू कर दिया है दोनों देशों के बीच भारतिये रुपिये में ट्रेड की शुरूआत होई है भारत बंगला देश के बीच गंगा नदी पर दुनिया की सबसे लंबी रिवर कूज को सफलता पूर्वक पूरा किया गया है भारत बंगला देश के बीच पहली क्रॉस बॉर्डर फ्रैंट्शिप पाइपलाइन पूरी की गई है भारतिये ग्रीड से होते विए नेपाल से बंगला देश तक बिजली निर्या उर्जाक शेत्र में सब रिजनल सेयोग का पहला उदारर बना है एक ही वर्ष में इतने सारे एरियाद में इतने बड़े हिसेटिस को जमीन पर उतारना हमारे सम्मंधों के स्पीड और स्केल को दरसाता है बंगला देश के प्रधान मंत्री सेख हसीना और भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी दोनों रास्ट प्रमुक के बीच बड़ी लेंग्वेज और केमेस्ट्री पर गौर करें तो बहुत कुछ समझ में आ जाएगा दो रास्ट प्रमुक के मुलाकात में गर्मजोसी के अपने माइने होते हैं एक दोर था जब हमारे रहनुमा पाकिस्तान के साथ इसी तरह के गर्मजोसी से मिलते थे भारत से दोस्ती के महत्तु को पाकिस्तान कभी समझ ही नहीं पाया खेर वह दोर अब खत्म हो चुका है आजादी के समय जब देश का बटवारा हुआ था तब बंगला देश बंगला देश नहीं था बलकि यह पाकिस्तान कहीं हिस्सा हुआ करता था और पुर्वी पाकिस्तान कहलाता था बरस 1971 में पाकिस्तान से तूट कर बंगलादेस बना बंगलादेस हमारा परोसी मुल्क है भारत और बंगलादेस दक्षिन ACI परोसी देश भी है आम तोर पर भारत और बंगलादेस के बीच मैत्री पुर्ण संबंद रहे हैं हलाकि कभी-कभी कुछ सीमा बिवाद भी होते रहे हैं बंगलादेस की सीमा तीन और से भारत से मिलती हैं ये दोनों देश सार्क, बिम्स्टेक, हिंद महासागर, तटिये, छेत्रिये, सहयोग संग और राष्टकुल के सदसे हैं भारत के पस्सिम बंगाल और तेतुरा राज के लोग आज भी बंगाली भासा बोलते हैं इसलिहाद से हमारी बोल्चाल की भासा भी करीब-करीब एक जैसी ही है हम पहले ही बता चुके हैं कि बंगला देश का जन्म 1770 में हुआ था तब पाकिस्तान ने भारत पर हमला कर दिया था जबाब में भारत ने पुरुवी पाकिस्तान को पाकिस्तान से छेन कर एक आजाद मुल्क यानि बांगला देश बना कर पाकिस्तान के मुह पर जन्ना टेदार चाटा मारा था बरस 1971 की जुध में भारतीय सेना के सामने पाकिस्तान के कड़ी 93,000 सेनकों ने आत्म समरपन करके पाकिस्तान के मुह पर कालिक पोत दिया था भारत के साथ जुद्ध की ख्वाइस रखने वाले पाकिस्तान इसके बाद भी सुधरा नहीं और बीच बीच में ठेथराई करने से बाज भी नहीं आता है। लौटते हैं बंगलादेश और भारत के सम्मंदों पर Gilman Pan partirini Maurya प्रधानमंत्री ऑर प्रधानमंत्री सेख असीना के बीच जो दुई पच्छिये समझहोता हुआ है उसमें क्या हुआ स्वेंद्र प्रधानमंत्री नरेंD啊 से बता रहे हैं सुनियाν हमने नएक शेत्रों में सहयोग के लिए फिचरिस्टिक वीजन पैयार किया है ग्रीन पार्टर्शिक, डिजिटल पार्टर्शिक, ब्लू एकानामी, स्पेस जैसे अनेक शेत्रों में सहयोग पर बनी सामतिक अलाथ दोनों देशों के युवाओं को मिलेगा भारत बांगलादेश मैत्री सेटेलाइट हमारे समंधों को नई उचाय देगी हमने अपने फोकस में रखा है कनेक्टिविटी, कॉमर्स और कॉलोबरेशन पिछले दस वर्षों में हमने 1965 से पहले की कनेक्टिविटी को रिस्टोर कर दिया है अब हम और अधिक डिजिटल और एनर्जी कनेक्टिविटी पर बल देंगे इससे दोनों देशों की अर्थेववस्ताओं को गती मिलेगी हमारे आर्थिक समंधों को नई उचाय पर ले जाने के लिए दोनों पक्ष सीपा पर बाचीट शुरू करने के लिए सहमत है बंगलादेश के सिराज गंज में एक इन्लेंड कंट्रेनर डिपो के निर्मान के लिए भारत समर्थन देगा फ्रेंड्स 54 साजा नदिया भारत और मंगलादेश को जोडती है फ्राड बैनिजमेंट अर्ली वार्निंग ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्स पर हम सहयोग करते आए हैं हमने 1996 के गंगा रिवर्ड ट्रीटी के रिन्यूवल के लिए टेक्निकल स्तर पर बादचीत शुरू करने का निर्णे लिया है बांगलादेश में तिस्तह नजी के समरक्षन एवं प्रबंदन पर बादचीत के लिए सिग रही एक टेक्निकल टीम बांगलादेश का दौरा करेगे प्रेंट्स रक्षा सहयोग को और मजबूत करने के लिए डिफेंस प्रोडक्शन से लेकर सहिन्य बलों के आधुनी करण पर हमारी विस्तार से चर्चा हुई हमने काउंटर टरुरिजम कट्टरवाग और बॉर्डर के सांतिपूर्ण प्रबदनर पर अपनी सहभागिता को मजबूत करने का निष्टे किया है इंडियन ओशन छेत्र के लिए हमारी विजन समान है इड्लो प्रसिफिक ओशन इनिशेटिवस में शामिल होने के लिए बंगला देश के निर्णय का हम स्वागत करते हैं हम विम्स्टेक सहीर अन्यर रीजिनल और अंतराष्ट्य फोरम पर भी अपना सहयोग जारी रखेंगे फ्रेंड्स हमारी साजा संस्कृति और वाइब्रेंट पीपल टू पीपल एक्सेजी हमारे समंधों की नीव है हमने स्कॉलर्सी ट्रेनिंग और केपिसिटी बिलिंग को और बढ़ाने का निर्णय के लिए हैं मेडिकल ट्रीट्मेंट के लिए बंगला देश से भारत आने वाले लोगों के लिए भारत इमेडिकल विजा सुविदा शुरू करेंगा बंगला देश के उत्तर पस्टिम खेतर के लोगों के सुविदा के लिए हमने रंगपूर में एक नया आसिस्टन्थ हाई कमिशन खोलने का निर्णय दिया है बंगला देश भारत का सबसे बड़ा डेवलोप्मेंट मार्टनर है और बंगला देश के साथ अपने सम्मंदों को हम अत्यधीक प्रात्विक्ता देते हैं मैं बंग बंदों के स्थीर सम्रुद्ध और प्रगतिशिल बंगला देश के वीजन को सरकार साकार करने में भारत की प्रतिबद्धता को दोहरा ताम हूँ 2026 में बंगला देश डेवलोपिंग कंट्री बनने जा रहा है सोनार बंगला को नेत्रुत्व देने के लिए मैं प्रधान मत्री सेख खसना जी का अभिननन करता हूँ